Hello friends, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। और जो आप सभी जानते हैं कि 20 लाख करोड़ का पैकेज, यानी कि आत्मनिर्भर भारत के लिए जो पैकेज रिलीज किया गया है, पीएम मोदी ने जो अपनी स्पीच में बोला था, उसका फर्स्ट फेज यानी कि पहली बार जो मीटिंग हुई थी आपकी चार बजे जो सीतारमन ने जी ने ली थी, उन्होंने कुछ बातों का ऐलान किया है। तो उसमें जो एक बात है वो है पीएफ। पीएफ को लेकर हम इस वीडियो में देखेंगे। इस तरीके की वीडियो आपको मेरे चैनल पर और मिल जाएंगी जिसमें हमने सारी बातें डिस्कस की हैं कि टीडीएस में आपको क्या राहत मिलेगी या फिर आम लोगों के लिए इस आर्थिक पैकेज में क्या राहत है। हम अभी पहले फेज की बात कर रहे हैं, जैसे जैसे और अनाउंसमेंट होगी वो सभी हम वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तो पीएफ में बड़ी राहत है, ये राहत किसके लिए है, एम्प्लॉय के लिए है या एम्प्लॉयर के लिए है, कंप्लीट हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको कंप्लीट नॉलेज मिले और वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो देखिए क्या है इसमें, तो वित्त मंत्री जो NirmalaSitharaman जी है, वित्त मंत्री हैं, कोविड नाइनटीन के 20 लाख करोड़ के राहत पैकेज के ब्रेकअप की उन्होंने जानकारी दे दी है। उन्होंने फर्स्ट फेज बता दिया है जिसमें लगभग साढ़े सात करोड़ का उन्होंने जिक्र किया है। तो इस पैकेज के तहत पीएफ फंड को लेकर एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों को ही राहत है। अब दोनों को किस तरीके से राहत है वो अभी हम देखेंगे वीडियो में। इसके तहत सभी फर्म और कंपनियां जहां सौ से कम कर्मचारी काम करते हैं उनकी सैलरी पंद्रह हजार से कम है तो उनका पीएफ का पैसा तो सरकार देगी। मान लीजिए आपकी, पहले हम देखते हैं एम्प्लॉयर की नजर से, क्योंकि इसमें अभी सिर्फ एम्प्लॉयर की बात हो रही है। तो एम्प्लॉयर की नजर से अगर देखें, अगर आपकी कंपनी में सौ से कम कर्मचारी हैं और सबकी सैलरी क्या है, पंद्रह, उनकी सैलरी क्या है पंद्रह हजार से कम है, तो पीएफ का पैसा कौन देगा, सरकार देगी। तो अभी तक क्या था पीएफ, पीएफ करता था आपका twelve percent, twelve percent employee, twelve percent employee, यानी कि आपका टोटल ट्वेंटी फोर परसेंट, थोड़ा प्लस एडमिनल चार्जेस लगते हैं वो, तो ट्वेंटी फोर आपका परसेंट जो करता था पीएफ, जो आपके ईपीएफ अकाउंट में आपका जाता था। अब क्या है कि जिनकी सैलरी पंद्रह हजार से कम है, जिनकी सैल-, जिनके एम्प्लॉय हंड्रेड से कम है, तो उनका ट्वेंटी फोर का ट्वेंटी फोर परसेंट कौन दे रहा है, गवर्नमेंट दे रही है। लेकिन अब इस ट्वेल्व परसेंट को भी घटा दिया गया है, तो अब ट्वेल्व परसेंट को घटा के में किसको फायदा मिलेगा, जिनकी पंद्रह हजार की सैलरी वाले ना, उनको तीन महीने की मदद हो जाएगी, क्योंकि जो पीएफ का पैसा है वो घटा दिया गया है। तो सभी फर्म और कंपनियां जहां पर सौ से कर्मचारी कम कर्मचारी काम करते हैं उनकी सैलरी पंद्रह हजार से कम है, तो उनका पीएफ का पैसा तो सरकार दे रही है। यहाँ पर किसका बेनिफिट हो गया, यहाँ पर बेनिफिट हो गया आपके एम्प्लॉयर का। और ऐसे कर्मचारियों की सैलरी का चौबीस परसेंट हिस्सा सरकार अपने पीएफ में जमा करेगी और सरकार ने ईपीएफ कंट्रीब्यूशन को तीन महीने के लिए आगे बढ़ाया, अब अगस्त तक करेगी। पहले तीन महीने तक बढ़ा था, अब उसको और तीन महीने तक एक्सटेंड कर दिया है। अब अगस्त तक एम्प्लॉयर को फायदा हो गया है कि जो एम्प्लॉय का, अगर आपके कंपनी में सौ से कम कर्मचारी काम करते हैं और उनकी सैलरी पंद्रह हजार से कम है, तो पीएफ अमाउंट कौन दे रहा है, गवर्नमेंट दे रही है।
कि कौन सा कंट्रीब्यूशन दे रही है? दोनों कंट्रीब्यूशन दे रही है, चाहे वो एम्प्लॉय का हो चाहे वो एम्प्लॉयर का हो। तो टोटल मिला के 24% हिस्सा गवर्नमेंट आपके ईपीएफ अकाउंट में जमा कर रही है। तो ये यहाँ पे बात हो रही है अभी तक एम्प्लॉयर की। अब एम्प्लॉय को क्या फायदा हुआ कि पीएफ ईपीएफ में कंपनियाँ पीएफ में हिस्सेदारी 12% की जगह 10% कर सकेंगी। अब इससे क्या फायदा होगा? अगर सरकार PF contribution को 12% से घटाकर 10% करने का फैसला लिया है, यह भी तीन महीने तक है। तीन महीने तो बोले तो कब तक है? ये भी आपका अगस्त तक है। तो हालाँकि केंद्रीय और राज्य सरकार के कर्मचारियों का पीएफ 12% ही कटेगा, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप केंद्रीय सरकार के कर्मचारी हैं या आप राज्य सरकार के कर्मचारी हैं तो आपका पीएफ 12% ही कटेगा। यह सिर्फ उन कर्मचारियों के लिए है जो गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत नहीं आए हैं, यानी कि ऐसे एम्प्लॉयर जिनका बारह चौबीस परसेंट जो हम बात कर चुके हैं वो अभी तक एम्प्लॉयर ही पे कर रहा है, एम्प्लॉयर को कोई बेनिफिट नहीं मिला, तो ये उनके लिए है जो गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत नहीं आए हैं। तो इसमें करीब 4.3 करोड़ कर्मचारियों को फायदा हुआ। इससे कर्मचारियों और कंपनियाँ को टोटल मिला के अगर हम देखेंगे तो 6,750 करोड़ अतिरिक्त रुपए मिलेंगे। तो सरकार ने ईपीएफ कंट्रीब्यूशन को तीन महीने के लिए आगे बढ़ा, अब अगस्त तक ईपीएफ में सरकार मदद करेगी। अब तक आपका क्या था, अगर आपको नहीं पता आपका पीएफ कैसे करता है, तो आपका पीएफ अगर आप अपने बेस अपने सैलरी का ब्रेकअप खोलेंगे, सैलरी के ब्रेकअप में अगर आप देखेंगे तो कुछ कंपोनेंट होते हैं, जैसे कि बेसिक है, एचआरए है, मेडिकल अलाउंस है, ठीक है, मान लीजिए ट्रांसपोर्ट अलाउंस है या कन्वेंस अलाउंस है, कुछ स्पेशल अलाउंस है, ये सारी चीजों को मिला के आपकी एक ग्रोस सैलरी बनती है। मान लीजिए आपकी ग्रोस सैलरी है बीस हजार रुपये, आपकी बेसिक होती है ग्रोस की हाफ यानी कि दस हजार रुपये, एचआरए होता है बेसिक का हाफ यानी कि पांच हजार रुपये। तो अभी तक जो पीएफ करता था वो किस पे करता था, आपकी ग्रोस सैलरी माइनस में आपका एचआरए, यानी कि इस केस में आपका बीस हजार रुपये घटा में अगर आपके पांच हजार करेंगे तो अभी तक आपका पंद्रह हजार रुपये क्या कट रहा था, आपका पीएफ कट रहा था। अभी पंद्रह हजार का क्या कट रहा था आपका, बारह परसेंट कट रहा था। तो इसको जो भी आप करेंगे यहाँ पे सम, वो बारह परसेंट अभी तक आपका कट रहा था, लेकिन अब इसको दस परसेंट कर दिया गया है, यानी कि आपको दो परसेंट की छूट मिल गई है। तो अगर आप दो परसेंट करेंगे तो यहाँ पे तीन सौ रुपये और आपके इन हैंड सैलरी में बढ़ रही हैं। तीन सौ तो ये यहाँ से एम्प्लॉय वाला पीएफ, अगर एम्प्लॉय वाला भी करता है इतना ही, तो आपका ये टोटल छह सौ रुपये आपकी इन हैंड सैलरी यहाँ पर बढ़ रही है। पीएफ कम होने से आपकी इन हैंड सैलरी बढ़ रही है, ये आपका एम्प्लॉय का है। और एम्प्लॉयर को जो 24% गवर्नमेंट दे रही है उन कंपनियों के लिए एम्प्लॉयर को भी फायदा है, और एम्प्लॉयर को ये है कि आपका 12% से 10% तक कर सकते हैं अगस्त तक, तो मतलब जून जुलाई अगस्त तीन में।
जून जुलाई अगस्त में करेगी तो आपका अगर टेन परसेंट यहाँ पे मान लीजिए बेसिकली अगर आपका पंद्रह हजार रुपये पीएफ कट रहा है तो आपका दो परसेंट यहाँ पर आपका बच रहा है, यानी कि आपको तीन सौ रुपये, तीन सौ प्लस आपके हो जाएंगे एम्प्लॉयर वाले भी, तो छह सौ रुपये आपकी इन हैंड सैलरी बढ़ जाएगी। तो इससे आपको इन हैंड सैलरी में मदद मिलेगी। ये एक मैंने छोटा सा प्रोसीजर आपको समझाने की कोशिश की है, आप इसको दोबारा से समझ सकते हैं वीडियो को पीछे जाकर, ताकि आपको क्लियरली समझ आ जाए कि आपको क्या बेनिफिट होने वाला है उन दो परसेंट से। दो परसेंट भी आपके लिए काफी बेनिफिट दे देगा यहाँ पर। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक जरूर करें, कोई भी डाउट आपका फिर भी है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। जो लोग नए हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो में था इतना ही, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you so much, bye bye, take care.